कुछ राशि के लोग दूरी होने के बावजूद अपने रिश्तों को स्ट्रांग बनाकर रखते हैं, जबकि कुछ लोगों के लिए ये थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आइए देखते हैं लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप को कैसे हैंडल करते हैं हर राशि के लोग। मेष। मेष राशि वाले एडवेंचरस और एक्साइटमेंट को पसंद करते हैं। उन्हें चैलेंजेस से भागने की आदत नहीं होती। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में ये अपने पार्टनर के लिए कमिटेड तो रहते हैं, लेकिन इन्हें कांस्टेंट अटेंशन और थ्रिल की ज़रूरत होती है। अगर रिलेशनशिप में एक्साइटमेंट बनी रहे तो मेष राशि के लोग इस दूरी को काफ़ी अच्छे से हैंडल करते हैं। वृषभ। वृषभ राशि वाले लोग स्टेबिलिटी और लॉयल्टी के लिए जाने जाते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में इन्हें ट्रस्ट और कंफर्ट चाहिए। अगर ये अपने पार्टनर से इमोशनली सिक्योर फील करते हैं तो लॉन्ग डिस्टेंस रिश्ते को निभा लेते हैं, लेकिन इनसे ज़्यादा फ्रीक्वेंट कम्युनिकेशन की उम्मीद मत रखिए। ये क्वालिटी ओवर क्वांटिटी में मानने वाले लोग हैं। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोग काफ़ी अडेप्टेबल होते हैं। इन्हें नए एक्सपीरियंसेस पसंद है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी ये अपने पार्टनर के साथ इंटरेस्टिंग तरीके ढूंढते रहते हैं, लेकिन ये कभी-कभी थोड़ा इनकंसिस्टेंट हो जाते हैं। कर्क राशि। कर्क राशि के लोग काफ़ी इमोशनल और सेंसिटिव होते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप इनके लिए चैलेंजिंग होता है, क्योंकि इन्हें अपने पार्टनर का इमोशनल सपोर्ट बहुत ज़रूरी लगता है। इन्हें अपने पार्टनर से कांस्टेंट रीअश्योरेंस की ज़रूरत होती है। सिंह राशि। सिंह राशि के लोग अटेंशन और एप्रिसिएशन को पसंद करते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस में ये अपने पार्टनर के लिए काफ़ी कमिटेड होते हैं, लेकिन इन्हें लगातार प्यार और अटेंशन चाहिए। अगर ये फील करते हैं कि उनका पार्टनर उनकी तरफ प्यार में थोड़ी सी कमी रख रहा है तो ये थोड़ा सा इनसिक्योर हो जाते हैं। कन्या राशि। कन्या राशि के लोग प्रैक्टिकल और एनालिटिकल होते हैं। ये अपने रिलेशनशिप को ऑर्गेनाइज और स्ट्रक्चर्ड रखना पसंद करते हैं, चाहे दूरी हो या ना हो। लॉन्ग डिस्टेंस में ये अपने पार्टनर से क्लैरिटी चाहते हैं और हर चीज़ को परफेक्टली मैनेज करने की कोशिश करते हैं। तुला राशि। तुला राशि बैलेंस और हार्मनी के लिए जाने जाते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में ये काफ़ी वेल बैलेंस्ड होते हैं, लेकिन इन्हें भी अपने पार्टनर से इमोशनल सपोर्ट और कंपेनियनशिप की ज़रूरत होती है। अगर रिलेशनशिप में बैलेंस बना रहे तो ये रिश्ते को बहुत ही स्मूथली चलाते हैं। वृश्चिक राशि। ये लोग काफ़ी पैशनेट और इंटेंस होते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में ये अपने पार्टनर के साथ डीप इमोशनल बॉन्डिंग को काफ़ी सीरियसली लेते हैं। ट्रस्ट और लॉयल्टी इनके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है। धनु राशि। धनु राशि के लोग एडवेंचरस और फ्रीडम को पसंद करते हैं। ये लोग डिस्टेंस रिलेशनशिप को एक नए चैलेंज के रूप में देखते हैं। इन्हें अपने पार्टनर से थोड़ी सी फ्रीडम चाहिए होती है। इन्हें स्पेस देना ज़रूरी है और ये रिश्ते को इंडिपेंडेंट और रिलैक्स तरीके से निभाते हैं। मकर राशि। मकर राशि के लोग एम्बिशियस होते हैं और प्रैक्टिकल होते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में ये काफ़ी डेडिकेटेड और पेशेंट होते हैं। ये अपने पार्टनर के लिए लॉन्ग टर्म प्लान्स बनाते हैं और रिश्ते को स्टेबल रखते हैं। इन्हें दूरी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर ये अपने पार्टनर के लिए कमिटेड हैं तो।
कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोग इंडिपेंडेंट और अनकन्वेंशनल होते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप इनके लिए एक परफेक्ट सिचुएशन हो सकती है, क्योंकि इन्हें अपने स्पेस की ज़रूरत होती है। ये अपने पार्टनर से इमोशनली कनेक्टेड तो होते हैं, लेकिन उन्हें अपनी फ्रीडम भी चाहिए। मीन राशि। मीन राशि के लोग ड्रीमी और इमोशनल होते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में ये काफ़ी रोमांटिक और डेडिकेटेड होते हैं। इन्हें अपने पार्टनर से भी इमोशनल सपोर्ट चाहिए और कांस्टेंट कनेक्शन चाहिए। अगर ये अपने पार्टनर से इमोशनली क्लोज फील करते हैं तो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी खूब प्यार करते हैं। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप किसी के लिए ये थोड़ा सा मुश्किल है तो किसी के लिए थोड़ा सा फन लविंग एंड चिल है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको और भी इंटरेस्टिंग ASTROLOGY की वीडियो मिलती रहे। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और जय श्री कृष्णा।